हमारे इस खान सेग्मेंट एक्स्प्रीनर में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ चवानी पांडे एक्स्प्रीनर में बात हम करेंगे पाकिस्तान और इरान के बढ़ते तनाव के बीच क्योंकि जिस तरीके से इरान ने बीते मंगलवार को हमले किये पाकिस्तान के आतंकी संगठन जैश अल अदल पर जिसमें तीन धाल हुए है और दो की मौत हुई है उसके बाद पाकिस्तान ने उसी वक्ते साफ कह दिया था और इस हमले में साथ लोग मारे गए हैं तो यह बड़ा हमला पाकिस्तान की तरफ से बड़ी जवाबी कारवाई मानी जा रही है क्योंकि इसका एलान पाकिस्तान पहले ही कर चुका था और इरान और पाकिस्तान की बीच का यह जो तनाव है यह बहुत पहले से ही है लेकिन इस बीच अमारिका का साथ पाकिस्तान को मिल सकता है हाला कि पुरानी दोस्ती रही है पाकिस्तान और अमारिका की लेकिन कुछ यहाँ पर तनाव भी देखने को मिला लेकिन वापस अगर ये युद्ध और जादा लंबा खिंचा या फिर बढ़ता है या फिर इरान अगर हमले अब नहीं रोकेगा इसके बाद जवाबी कारवाई उसकी ओर से भी एक बार फिर की जाएगी तो इसकी आशंकाएं भी जिताई जा रही हैं विशेशर युद्वारा की युद्ध और लंबा खिंच सकता है और अगर युद्ध चीन के लिए जो अलंगा यहां पर अलंगा लगाने वाली बात है वो यह कि चीन का दोस्त इरान भी है और पाकिस्तान भी है पाकिस्तान के भी साथ उसके अच्छे संबंध है और मिडल इस्ट में मध्यपूर में इरान के साथ भी चीन के संबंध बहाद अच्छे हैं और चाता है कि ये जो संघरश है दोनों के बीच, ईरान और पाकिस्तान के बीच की लडाई और लंभी ना खिचे और यहीं पर खत्म हो जाए, हाला कि दोनों ने एक दुसरे पार अटाक यहां पर कर दिया है, लेकिन इरान को एक तरीके से उकसा है पाकिस्तान ने और हो सकता है इरान फिर से अटाक करे वहां के आतंकी संगठनों पर जो बार-बार इरान पर हमला करते रहते हैं। लेकिन अगर ऐसा होता है तो चीन के लिए सबसे जादा मुश्किल घड़ी वो होगी कि आखिर वो साथ किसका देगा इरान का या फिर पाकिस्तान का क्योंकि अगर अपने दबदबे को कायम रखना है चीन को मिडल इस्ट में जहां पर इस्रेल और हमास की जंग चल रही है उ इस सारे अरब देशों का क्योंकि जितने भी अरब देश हैं वो नहीं चाते कि एरान आगे बढ़े मिडल इस्ट में उसकी जो चक्ती है वो और जादा जो ताकत है उसकी और जादा मस्बूत हो ऐसे में तमाम जो अरब देश है वो भी पाकिस्तान की फेवर में रूस यूकरेन का युद्ध जिसको अब लंबा वक्त हो चुका है और अब भी वो युद्ध थमा नहीं है रूस और यूकरेन अभी एक दूसरे क्यामने सामने है और जो दूसरा युद्ध इस वक चल रहा है इस्जाहल हमास यह आप सब को पता ही होगा लेकिन वो भी अमारे का पाकिस्तान के साथ देगा या फिर नहीं आप कमेंट सेक्शन के जरी हमें जरूर बताईए